बहुत बहुत दिन्यवाद सर्युक्तमोर्चा गाजीपुर्ट का जोनों ने मुझे यहां पर बोलने का मौका दिया सो सबसे पहले था सारण वाहिगुरूजी का खालसा शिरीवाहिगुरूजी की फतेग सो मैं पंजाव से आता हूँ और लगातार यहां पर काभी कहा जा रहा है कि जो सब्सक्राइब के बाद कईयों को नूडशा रहे हैं जा कईयों की जो फोटों कर दिया दिल्ली पोस्तवारा किया गया जह सबसे पहले पंजाब में हो चुका है जब कोविड का कोविड चल रह पंजाब में तो हमने खत्म कर दिया दिल्ली में आख कसानों ने खत्म कर दिया जैसे नहां दोलन आ और बड़े गा तो पूरे बाद में कोविड जाल्दी से जाल्दी बाग जाएगा और वहां पे जब लोगों को बोला जा रहा था कि जब बीजे पी और शुरुम नियका जा रहा था और लोगों को बताया जा रहा था कि यह काले कानून है लोगों को संगधित किया जा रहा था जो लोग अगवाई करते के पंजाब में सबसे पहले वहां की कॉंग्रेस सरकार ने उनके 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 महामारी भालाने के पर्चे का दे और वही सरकार जब पंजाब क किसान वहां पे वीपा हर्शमृत का और बादल के गर के आगे और पट्याला में कैप्टर अमरिंदर सेंग जो वहां का मुख मंत्री है उनके गर के आगे बैठ गए और जब यह अंदोलन शर्क को टोल प्लाजों पे पहुंच गया जब पता चला के पूरा पंजाब एक वह यहां पे आए होए हैं तो इसको एक सनमान केनगी तरह लीजिए जब इसके दर सरकार के साथ बातचीत होगी और जब तीनों कानून रत होगे और जो कानून है वो बढ़ेगा और बाकि जो किसानों की डुमान है जब वो मानी जाएगी तो ये पर्चे भी साथ में कैसल कि कोई बात नहीं आए है और यह हैं जो जो कभी सूहूदं के सोंक्तों के लिए सुचते यहां पे हमाएं ठीकाए बहुत कुछ हमें सुते मिन रही हैं लेकर लेक्ट हमें बी एक दिना जैनों में जाना ही पाड़ता है क्योंकि देश को परवारतन लाने के लिए बहूत सी करवानियां देनी पड़ती है क्योंकि पंजाब और पूरे देश में ये अंदोलन पंजाब से उठके अब पूरे देश में फैल चुका है सरकार ने पहले इनको बोला कि ये खालिस्तानी है फिर बोल दिया ये अर्बन नक्सली है फिर बोल दिया कि एक स्टेट का है अब बोल रहे है ये पंजाब और हरेना में हरेना का है अब दो तीन दिन के बाद बोलने लगेंगे कि ये पंजाब हरेना यूपी का है और जब तक यह अंदोलन दीरे दीरे यह सरकार खुद मानेगी कि यह अंदोलन देश के आनदाताओं का है और यह जाना अंदोलन है आप देखिए इसे जो बीजेपी सरकार है आरेसेस है जिन्होंने लबरत की राजनीती इस देश में शुरू की और कोई भी दूसरी पाधियर के सामने घ गुसरे तक नहीं दिया जा रहा है हमारे बजुर्गों को प्राप्त हुआ था कि देश को 1907 में अग्रेचों से अग्रेचों से अजादी दुलवारी लेकिन हम मेरे मान से कह सकते हैं कि जो उनकी डूर रूल और पाड़ों और राजकरों की नीती जो अभी तक चला रखिय है जिन्होंने डेवल जीटियों के लोगों के यह पूरा का पूरा देश बेज रखार रखाते हम उनसे यह देश आजाद करने के लिए यह अजादी की सबसे बड़ा बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं और हमें सब को मान होना चाहिए कि हम यह लड़ाई जीते गे लड़ हुआ है मुझे पता है कि मैं भी यूपिया उत्रागान पिछले वीग गया था और देखा के वहां पे पुल से गाडियों के नंबर रोड कर रही थी जब हम नवरीज की जो यात्रा लेकर यहां पर आये थे तो लगादार इतने दबाओं के बावजूद आप यहां पर आय सब्सक्राइब करता है तो हमारा एक मीडिया था शोचल मीडिया शोचल मीडिया पे हम अपनी बात रखते थे और दुनिया बार को यूटूब और इसका गाम और बाकी साइज के थू हम अपनी प्रपर जानकारी देते थे लेकिन आप इनके सोचल मीडिया पे बड़ा सब्सक्राइब को बहुत जादा लाखों में फेक आइडिया बनाई है और वहां पे हमें एसंट कहा जा रहे हैं यह तो किसान खुद लड़ रहे हैं पंजापी से पंजापी लड़ रहा है हैं और यूपी बार यूपी बार इ के चैनलों को खरीद सकते हैं वो फेस्बुक पे जैदी दो लाख आईडी बनाने के लिए कोई 10-15 लड़के बिठा दे तो कोई उनके लिए बड़ी बात नहीं है तो ऐसे मत सोचो जबी कोई फेस्बुक पे ने इनक्टिव कमेंट आते हैं आप आप खुद सोचते हो मैं मैं इस वीडियो भी बन रही है इसके दरिया कहना जाता हूं कि आप देखो पंजाब हरेना यूपी और पूरे बार्त में सभी गाओं से अब बिलकुल हो एक सिकतितों के लोग चल रहे हैं गाओं में वहां पे बोला जा रहा है कि जो नहीं जाएगा उसको जर्माना किया जाएगा पारेकर के साथ से चंदा कठा हो रहा है अब हर गाव से 15-20-20 लोग आते हैं साथ दिन लगाते दाफ दिन लगाते हैं वह चले जाते नहीं आते हैं तो हमारी पताई है हमारी सग्या कि से बड़ी है यह कर रहे हैं और यह जो लिटना शात्तिपुर्वर है उतना ह जाए यह जी देगे चाहे रहां पर दो रहे होगे दो रहे हैं तो ही आजए चाहे बड़ी का अब लागाते हैं हम अपनी मांकर रुणाने के विड़ा हम जाते हैं नहीं करेंगे तो